Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CTET central teacher eligibility test December 2020 के फॉर्म करेक्शन के बारे में। तो फ्रेंड्स, यदि आपने CTET दिसंबर 2021 का फॉर्म फिलअप किया है तो दोस्तों अपने फॉर्म में आप किस तरह से एडिट वगैरह आप यहाँ पर कर सकते हो, करेक्शन अपने फॉर्म में आप किस तरह से कर सकते हो, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल Row To Success को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो यदि आप अपने फॉर्म में कोई भी करेक्शन करना चाहते हो, एडिट यदि आप अपने फॉर्म में करना चाहते हो तो लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके अपने फॉर्म में एडिट करेक्शन आप कर सकते हो। तो दोस्तों, इस तरह से आपका जो भी फॉर्म होगा आप यहाँ पर उसमें एडिट कर सकते हो। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो only register candidate sign in. तो पहले आपने यदि साइन इन कर रखा है, रजिस्ट्रेशन यदि आपने पहले कर रखा है तो सबसे पहले आप यहाँ पर साइन इन करेंगे, उसके बाद अपने फॉर्म में आप करेक्शन करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर आपकी जो फॉर्म करेक्शन की डेट है वो आपकी यहाँ पर 28 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुके हैं, जिसकी लास्ट डेट आपकी 3 नवंबर 2021 रखी गई है। इससे पहले यदि आप अपने फॉर्म में करेक्शन करते हो तो आप यहाँ पर कर पाएंगे। उसके बाद अपने फॉर्म में कोई भी आप एडिट या करेक्शन नहीं कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर एंटर करना होगा, जो कि आपको रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपको यहाँ पर मिला है, उसको आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका पासवर्ड आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा, जो कि आपने जनरेट किया है। उसके बाद इस सिक्योरिटी कोड को आप इस चेकबॉक्स में फिलअप करेंगे और फिलअप करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर साइन इन करना होगा। तो आप यहाँ पर साइन इन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। यदि फ्रेंड्स आपको ये सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पर शो नहीं होती तो आप इस एरो वाले निशान पर क्लिक करके इसको रिफ्रेश कर सकते हो। तो इस तरह से आपको यहाँ पर रिफ्रेश करना होगा और रिफ्रेश करने के बाद आप यहाँ पर साइन इन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। यदि आप अपना पासवर्ड भूल चुके हो तो आप यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हो। यदि आपको अपना एप्लीकेशन आईडी फॉरगेट करना है तो आप यहाँ पर फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर पर आप क्लिक कर सकते हो। तो आपका जो फॉरगेट पासवर्ड है उसको आप यहाँ पर जनरेट कर पाएंगे। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। अब आपको यहाँ पर डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपका नेम और आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। फ्रेंड्स, जो भी डॉक्यूमेंट आपने यहाँ पर अपलोड किए हैं वो आप यहाँ पर ग्रीन लाइन में आप यहाँ पर देख सकते हो। आपको यहाँ पर राइट में निशान आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यदि आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेकआउट करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो, कौन कौन से स्टेप आपने यहाँ पर कंप्लीट किए हैं वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, एप्लीकेशन फॉर्म और अपलोड डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपका कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद जो एप्लीकेशन फीस पेमेंट है वो अभी तक यहाँ पर इनकम्प्लीट शो हो रहा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद जब आप यहाँ पर कंप्लीट कर देते हो तो आपको यहाँ पर जो है ग्रीन लाइन में आपको यहाँ पर कंप्लीट लिखा हुआ आपको यहाँ पर शो कर देगा। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो, यदि आप अपना पेमेंट यहाँ पर आप सक्सेसफुल कर देते हो तो उसके बाद अपने जो फॉर्म है उसमें आप कोई भी एडिट आप यहाँ पर नहीं कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस बात का आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आपको शो कर देगा और उसके बाद ही आपको यहाँ पर एडिट एप्लीकेशन फॉर्म का आपका ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको एडिट अपलोड डॉक्यूमेंट आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यदि आप अपने एप्लीकेशन को एडिट करना चाहते हो तो आप यहाँ पर एडिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे।
तो इस तरह से आपको क्लिक करना होगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो online edit application form schedule is over not start. तो फ्रेंड्स मेरा अभी तक जो फॉर्म है वो मैंने अभी तक कंप्लीट नहीं किया है, तो मेरे को इस तरह से शो हो रहा है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर जो है फिर से यहाँ पर हम बैक जाएंगे, तो उसके लिए हम यहाँ पर बैक वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पर जो है एडिट अपलोड डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। तो उसके बाद हम यहाँ पर एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसमें आपको देखने को मिल जाएगा। यदि आपका यहाँ पर एडिट का ऑप्शन आएगा तो आप यहाँ पर एडिट कर सकते हो। तो मेरा यहाँ पर अभी तक image uploading schedule is over दिखा रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने जो मेरे डॉक्यूमेंट थे वो मैंने पहले ही अपलोड कर दिए हैं, तो मेरे को कुछ इस तरह से शो हो रहा है। यदि मैंने पहले अपना पेमेंट कर दिया होता तो फ्रेंड्स मेरे को इस तरह से शो नहीं होता। तो दोस्तों इस तरह से आप जो अपने फॉर्म में एडिट कर सकते हो। यदि आपको एडिट का ऑप्शन देखने को मिलता है, यदि आपने अपना पेमेंट यदि आपने पहले कर दिया है तो फ्रेंड्स यदि आपको अपना फोटो एंड सिग्नेचर यदि आपको यहाँ पर री अपलोड आपका यहाँ पर मांगा गया है तो आप यहाँ पर एडिट कर सकते हो। अपने फॉर्म में आप कोई भी चेंजेज आप कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आपके जो भी फॉर्म है उसमें आप करेक्शन कर पाएंगे बिना किसी मिस्टेक के। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हमने बात की कि किस तरह से आप CTET दिसंबर 2021 के फॉर्म में करेक्शन आप किस तरह से आप कर सकते हो। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आया है। फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए और ऐसे ही नोटिफिकेशन पाने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस चैनल पर एंड तक। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।